मेरे प्यारे देश्वाजियों नमस्कार आज फिर एक बार मन की बात के माध्यम से आप सभी कोटी-कोटी मेरे परिवार जनों से मिलने का आउसर मिला है मन की बात में आप सब का स्वागत है कुछ दिन पहले देश ने एक ऐसी उपलब्दी हासिल की है जो हम सभी को प्रेणा देती है भारत के सामर्थ के प्रती एक नया विश्वास जगाती है आप लोग क्रिकेट के मैदान पर टीम इंडिया के किसी बैट्समेंग की सेंचुरी सुनकर खुश होते होंगे लेकिन भारत ने एक और मैदान में सेंचुरी लगाई है और वो बहुत विशेश है इस महेने पांच तारिक को देश में यूनिकॉन की संख्या सो के आंकडे तक पहुँच गई है और आपको तो पता ही है एक यूनिकॉन यानि कम से कम साड़े साथ हजार करोड रुपिय का स्टार्ट अप इन यूनिकॉन का कुल वैलिवेशन तीन सो तीस बिलियन डॉलर यानि पचीस लाग करोड रुपियों से भी जादा है निश्चित रुप से ये बात हर भारतिय के लिए गर्व करने वाली बात है आपको यह जानकर भी हरानी होगी कि हमारे कुल यूनिकॉन में से 44, 44 पिछले साल बने थे इतना ही नहीं इस वर्स के 3-4 महिने में ही 14 और नहे यूनिकॉन बन गए इसका मतलब यह हुआ कि ग्लोबल पैंडेमिक के इस दौर में भी हमारे स्टार्ट अप्स, वेल्थ और वेल्यू क्रियेट करते रहे इंजियन यूनिकॉन्स का एवरेज एन्यूल ग्रोथ रेट USA, UK और अन्य कई देशों से भी ज़्यादा है एनालिस का तो यह भी कहना है कि आने वाले वर्षों में इस संख्या में तेज उछाल देखने को मिलेगी एक अच्छी बात ये भी है कि हमारे यूनिकॉन्स डाइवर्सिफाइंग है ये इकॉमर्स, फिन्टेक, एटेक, बायोटेक जैसे कई खेत्रों में काम कर रहे हैं एक और बात जिसे मैं ज़्यादा एहम मानता हूँ वो ये है कि स्टार्ट अप्स की दुनिया न्यू इंडिया की स्पिरिट को रिफ्लेक्ट कर रही है आज भारत का स्टार्ट अप एको सिस्टिम सिर्फ बड़े शहरों तक ही सिम्वित नहीं है छोटे छोटे शहरों और कस्मों से भी एंटर्प्रिणर सामने आ रहे हैं इससे पता चलता है कि भारत में जिसके पास इनोविटिव एडिया है वो वेल्थ क्रियेट कर सकता है साथियों देश की सफलता के पीशे देश की युवाशक्ति, देश के कैलेंट और सरकार सभी मिलकर के प्रयास कर रहे हैं हर किसे का योगदान है लेकिर इसमें एक और बात महत्वपूर्ण है वो है स्टार्ट अप बर्ड में राइट मेंटरिंग यानि सही मारदर्शन एक अच्छा मेंटर स्टार्ट अप को नई उचाईयों तक ले जा सकता है वो फाउंडर्स को राइट डिसिजन के लिए हर तरह से गाइड कर सकता है मुझे इस बात का गर्व है कि भारत में ऐसे बहुत से मेंटर्स है जेनों ने स्टार्ट अप को आगे बढ़ाने के लिए खुद को समर्पित कर दिया है स्रीधर वेंबू जी को हाली में पदमसमान मिला है वो खुद एक सफल एंटर्परिनर है लेकर अब उनों ने दूसरे एंटर्परिनर को एंटरूम करने का भी बीड़ा उठाया है स्रीधर जी ने अपना काम ग्रामेण इलाके से शुरू किया है वे ग्रामेण युवाओं को गाउं में ही रहकर एक शेतर में कुछ करने के लिए प्रोसाइट कर रहे हैं हमारे हां मदन पढ़ाकी जैसे लोग भी हैं जिनोंने रूरल एंटर्परिनर्स को बढ़ावा देने के लिए 2014 में वन ब्रीज नाम का प्लेट्फरम बनाया था आज वन ब्रीज दक्षिन और पुर्वी भारत के पचतर से अधिक जीलों में मौजूद है इस से जुड़े 9000 से अधिक रूरल एंटर्परिनर्स ग्रामिन उपभोगताओं को अपनी सेवाई उपलब्द करा रहे हैं मेरा शैनोई जी भी ऐसी एक मिसाल है वो रूरल, ट्राइबल और डिसेबल यूद के लिए मारकेट लिंक स्किल ट्रेनिंग के ख्षेतर में उलेख लिये कार्य कर रही है मैंने यहां तो कुछ ही नाम लिए है लेकिन आज हमारे बीच मैंटर्स की कमी नहीं है हमारे लिए यह बहुत प्रसनता की बास है कि स्टार्ट अफ के लिए आज देश में एक पूरा सपोर्ट सिस्टिम तैयार हो रहा है मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में हमें भारत के स्टार्ट अफ वर्ल के प्रगति की नई उड़ान देखने को मिलेगी साथियों कुछ दिनों पहले मुझे एक ऐसी इंट्रेस्टिंग और अट्रेक्टिव चीज मिली जिसमें देश वास्चों की क्रियेटिविटी और उनके आर्टिस्टिक टैलेंट का रंग भरा है एक उपहार है जिसे तमिल नाड़ू के तंजावूर के एक सेल्फ हेल्प ग्रूप ने मुझे बेजा है इस उपहार में भारतियता की सुगंध है और मात्रो शक्ति के आशिरवाद मुझ पर उनके इसने की भी जलक है यह एक स्पेशल तंजावूर डॉल है जिसे जी आई टैग भी मिला हुआ है मैं तंजावूर सेल्फ हेल्प ग्रूप को विशेश धन्वा देता हूँ कि उन्होंने मुझे स्थानिय संस्कृति में रचे बसे इस उपहार को भेजा वैसे साथियों यह तंजावूर डॉल जितनी खुबसूरत होती है उतनी ही खुबसूरती से यह महिला ससकते करण की नई गाथा भी लिख रही है तंजावूर में महिलाओं के सेल्फ हेल्प ग्रूप के स्टोर और कियोस भी खुल रहे हैं इसकी वेज़े से कितने ही गरीब परिवारों की जिन्दगी बदल गई हैं ऐसे कियोस और स्टोर्स की सहायता से महिलाएं अब अपने प्रोड़क्ट ग्रहकों को सीधे बेच पा रही हैं इस पहल को तार गईगल कई विनई पोरुद कल विरप्पन अंगारी नाम दिया गया है खास बात ये हैं कि इस पहल से 22 सेल्फ हेल्फ ग्रूप जुड़े हुए हैं आपको ये भी जानकर अच्छा लगेगा कि महिला सेल्फ हेल्फ ग्रूप महिला स्वयम सहायता समू के ये स्टोर तंजावूर में बहुत ही प्राइम लोकेशन पर खुले हैं इनकी देख रहे कि कुरी जिम्मेदारी भी महिलाएं उठा रही है ये महिला सेल्फ हेल्फ ग्रूप तंजावूर डॉल और ब्रोंज लैंप जैसे जी आई प्रोड़क के अलावा खिलोने, मेट और आर्टिफिशल ज्वैलरी भी बनाते हैं ऐसे स्टोर की वेज़े से जी आई प्रोड़क के साथ साथ हैंडी क्राप के प्रोड़क की विक्री में भी काफी तेजी देखने को मिली हैं इस मुहिम की वजह से न केवल कारीगरों को बढ़ावा मिला है बलकि महिलाओं की आबदनी बढ़ने से उनका स्थरक्तिकरण भी हो रहा है मेरा मन की बात के सुर्ताओं से भी एक आगर है आप अपने क्षेत्रों में ये पता लगाएं कि कौन से महिला सेल्फ हेल्फ ग्रूप काम कर रहे हैं उनके प्रोड़क्स के बारे में भी आप जानकरी जुटाएं और जादा से जादा इन उत्पादों को उप्योग में आएं ऐसा करके आप सेल्फ हेल्फ ग्रूप की आए बढ़ाने में तो मदद करेंगे ही आत्मन निर्भर्थ भारत भियान को भी गति देंगे साथियों हमारे देश में कई सारी भाषाओं लीपियां और बोलियों का सम्रुद खजाना है अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग पहनावा खान-पान और संस्क्रती ये हमारी पहचान है ये डाइवर्सिटी ये विविदता एक राष्ट के रूप में हमें अधिक ससक् और एक जूट रखती है इसी से जुड़ा एक बेहत प्रेरक उधार है एक बेटी कल्पना का जिसे मैं आप सभी के साथ साजा करना चाहता हूं उनका नाम कल्पना है लेनुगन का प्रयास एक भारत स्रेष्ट भारत की सच्ची भावना से भरा हुआ है दरसल कल्पना ने हा यह हदखास बात यह है कि कल्पना को कुछ समय पहले तक कंड़ा भाशा ही नहीं आते थी उन्होंने न सिर्फ तीन महने में कंड़ा भाशा सीखी बलकि 92 नंबर भी विला करके दिखाए आपको यह जानकर हैरानी हो रही होगी लेकिन यह सच है उनके बारे में और भी कई ब देगी कल्पना मुल रुप से उत्राखन के जोसी मट की रहने वाली है वे पहले टीवी से पीडित रही थी और जो पर तीसरी कच्छा में थी तभी उनकी आँखों की रोशनी भी चली गई थी लेकिन कहते हैं न जहां चा वहारा कल्पना बाद में मैसुरू की रहने वाली प्रफिसर तारा मुर्ती के संपर्गमाई जिनोंने न सिर्व उने प्रोशाइद किया बलकि हर तरह से उनकी मदद भी की आज वो अपनी महनत से हम सब के लिए एक उधारर बन गई है मैं कल्पना को उनके होंसले के लिए बढ़ाई देता हूँ इसी तरह हमारे देश में कई ऐसे लोग भी हैं जो देश की भासाई विविद्रा को मजबूत करने का काम कर रहे हैं ऐसे ही एक साथी है पस्चिम मंगाल में पुरूलिया के स्रिपति टूडू जी टूडू जी पुरूलिया की सिद्धो कानो बिर्सा उनिवर्सिटी में संथाली भासा की प्रफुसर है उन्होंने संथाली समाज के लिए उनकी अपनी ओल्चिकी लिपी में देश के समिधान की कौपी तयार की हैं स्रिपति टूडू जी कहते हैं कि हमारा समिधान हमारे देश के हर एक नागरिक को उनके अधिकार और करतव्य का बोध कराता है इसलिए प्रतेक नागरिक को इससे परिचीद होना जरूरी है इसलिए उन्होंने संथाली समाज के लिए उनकी अपनी लिपी में समिधान की कौपी तयार करके भेट सोगात के रूपे दी हैं मैं स्रिपति जी की सोच और उनके प्रयासों की सराना करता हूँ ये एक भारत स्रेष्ट भारत की भावना का जीवन्त उधारन है इस भावना को आगे बढ़ाने वाले ऐसे बहुत से प्रयासों के बारे में आपको एक भारत स्रेष्ट भारत की वेबसाइट पर भी जानकरी मिलेगी यहां आपको खान-पान, कला, संस्कृति, परियाटन समेथ ऐसे कई विश्वपर एक्टिविटीज के बारे में पता चलेगा आप इन एक्टिविटीज में हिस्सा भी ले सकते हैं इसे आपको अपने देश के बारे में जानकरी भी मिलेगी और आप देश की विविदता को मैसूस भी करेंगे मेरे प्यारे देश्वास्यों, इस समय हमारे देश में उत्तराखन के चार धाम की पवित्र यात्रा चल रही है चार धाम और खास कर केदारनात में हर दिन हजारों के संख्या में सरद्धालू वहाँ पहुँच रहे हैं लोग अपनी चार धाम यात्रा के सुखत अनुभव शेयर कर रहे हैं लेकिन मैंने ये भी देखा कि सरद्धालू के दारनात में कुछ यात्रियों द्वारा फैलाई जा रही, गंदगी की वज़े से बहुत दुखी भी है, सोशल मीडिया पर भी कई लोगों ने अपनी बात रखी है, हम पवित्र यात्रा में जाएं और वहां गंदगी का धेर हो ये ठीक नहीं है, लेकिन साथियों, इन सिकायतों के बीच कई अच्छी तस्विरे भी देखने को मिल रही हैं, जहां स्रद्धा है, वहां स्रजन और सकारात मक्ता भी है, कई स्रद्धालू ऐसे भी है, जो बाबा केदार के धाम में दर्सन पुजन के साथ साथ, स्वच्च साथ कर रहा है, स्वच्च भारत अभ्यान की टीम के साथ मिलकर कई संस्थाएं और स्वायू से भी संग्रण भी वहां काम कर रहे हैं, साथियों, हमारे यहां जैसे तीर्थी यात्रा का महत्व होता है, बैसे ही तीर्थ सेवा का भी महत्व बताया गया है, और मैं तो ये भ जो स्वच्छता और सेवा की साधना में लगे हुई हैं। गुप्त कासी में रहने वाले सुरेंद्र बगवाडी जी ने भी स्वच्छता को अपना जीवन मंत्र बना लिया है। चमपाजी ने सैकड़ों पेड़ भी लगाये हैं और उन्होंने अपने परिसम से एक हरा भरा बन तयार कर दिया है। चाथियों ऐसे ही लोगों के प्रहासों से देवभुमी और तिर्थों की वो देवी ये अनुभुती बनी हुई हैं। जेसे अनुभव करने के लिए हम बहां जाते हैं। इस देवत्व और आध्धात्मिक्ता को बनाए रखने की जिम्मेदारी हमारी भी तो है। अभी हमारे देश में चारधाम यात्रा के साथ साथ आने वाले समय में अमरनात यात्रा, पंडरपूर यात्रा और जगनात यात्रा जैसे कई यात्राएं होगी। सावन मास पर दो शायद हर गाउं में कोई मेला लगता है। साथियों हम जहां कहीं भी जाए इन तीरत ख्षेत्रों की गरिमया बनी रहें। सुचीता, साफ सफाई, एक पवित्र भातावरन हमें इसे कभी नहीं भूलना है। उसे जरूर बनाए रखें। और इसलिए जरूरी हैं कि हम स्वच्चता के संकल्प को याद रखें। कुछ दिन बाद ही पाँच जून को बिश्व परियावरन दीवस के रूप में मनाता है। परियावरन को लेकर हमें अपने आसपास की सकारत पर भ्यान चलाने चाहिए। और ये निरंतर करने वाला काम है। आप इस बार सब को साथ जोड़कर स्वच्चता और रुक्षा रुपन के लिए कुछ प्रहास जरूर करें। आप खुद भी प्रेड लगाईए और दूसरों को भी प्रेजित करिए। मेरे पहरे देशवासियों अगले महिने 21 जून को हम आठवा अंतराष्टिय योगदिवस मनाने वाले हैं। इस बार योगदिवस की थीम है योगा फर हुमेनिटी। मैं आप सभी से योगदिवस को बहुत ही उत्सा के साथ मनाने का आग्रह करूंगा। हाँ करोना से जुड़ी जरूरी सावधानिया भी बरते। वैसे अब तो पूरी दुनिया में करोना को लेकर हालत पहले से कुछ बहतर लग रहे हैं। अधिक से अधिक वैक्सिनेशन कवरेज की वज़े से अब लोग पहले से कहीं ज़्यादा भाहर भी निकल रहे हैं। इसलिए पूरी दुनिया में योग दिवस को लेकर काफी तयारियां भी देखने को मिल रही हैं। कोरोना महामारी ने हम सभी को ये ऐसास भी कराया है कि हमारे जीवन में स्वास्त का कितना अधिक भात्व है और योग इसमें कितना बड़ा माध्यम है। लोगे मैसूस कर रहे हैं कि योग से physical, spiritual और intellectual well-being को भी कितना बढ़ावा मिलता है। विश्व के top business person से लेकर, film और sports personalities तक, students से लेकर सामान्यमान्वी तक, सभी योग को अपने जीवन का अभिन अंग बना रहे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि दुनिया भर में योग की बड़ती लोगप्रियता को देखकर, आप सभी को बहुत अच्छा लगता होगा। साथियों, इस बार देश विदेश में योग दिवस पर होने वाले कुछ बेहत इनोवेटिव उधारों के बारे में मुझे जानकारी मिली है। इन्हें में से एक है गार्डियन रिंग, एक बड़ा ही यूनिक प्रोग्रेम होगा। इसमें मुवमेंट अफ सन को सेलिबरेट किया जाएगा। यानि सूरज जैसे जैसे यात्रा करेगा धर्ती के अलग-अलग हिस्सों से हम योग के जरिये उसका स्वागत करेंगे। अलग-अलग देशों में इन्डियन मिशन्स वहां के लोकल टाइम के मुताबिक सूर्योदय के समय योग कारकम आयोजित करेंगे। एक देश के बाद दूसरे देश से कारकम शुरू होगा। पूरव से पस्चिम तक निरंतर यात्रा चलती रहेगी। फिर ऐसे ही यागे बढ़ता रहेगा। इन कारकमों की स्ट्रीमिंग भी इसी तरह एक के बाद एक जुड़ती जाएगी। यानि ये एक तरह का रिले योगा स्ट्रीमिंग इवेंट होगा। आप भी इसे जरूर देखिएगा। साथियों हमारे देश में इस बार अमरित महोत्सव को ध्यान में रखते हुए देश के 75 प्रमुख स्थानों पर भी अंतराष्ट्य योग दिवस का आयोजन होगा। इस अवसर पर कही संगठन और देश्वासी ने अपने अपने स्थर पर अपने अपने क्षेत्र की खास जगाओं पर कुछ लग कुछ इनोवेटिव करने की तैयारी कर रहे हैं। मैं आपसे भी या आगर करूँगा। इस बार योग दिवस मनाने के लिए आप अपने शहर, कस्बे या गाओं की किसी ऐसी जगाओं चुने जो सबसे खास हो। ये जग कोई प्राचिन मंदीर और परियतन के दर हो सकता है। या फिर की स्विप्रसिद नदी, जील या तालाब का खिनारा भी हो सकता है। इस से योग के साथ साथ आपके छेतर की पहचान भी बढ़ेगी और परियतन को भी बढ़ावा मिलेगा। इस समय योग दिवस को लेकर 100 डे काउंटडाउन भी जारी है। या यूँ कहें कि नीजी और सामाजिक प्रयासों से जुड़े कारकम तीन महने पहले ही शुरू हो चुके हैं। कर दीजिए। जादा से जादा लोकों से मिलिए। हर किसी को योग दिवस के कारकम में जुड़ने के लिए आगरह कीजिए। मुझे पूरा भरोसा है कि आप सभी योग दिवस में बढ़ चटकर हिसा लेंगे। साथ ही योग को अपने दैनिक जीवन में भी अपनाएंगे। साथियों कुछ दिन पहले मैं जापान गया था। अपने कई कारकमों के बीच मुझे कुछ शांदार सच्षियतों से मिलने का मोखा मिला। मैं मन की बात मैं आपसे उनके बारे में चर्चा करना चाहता हूँ। वे लोग है तो जापान के। लेकिन भारत के प्रती इनमें गजबकन लगाव और प्रेम है। इनमें से एक है हिरोशी कोई के जी जो एक जाने माने आर्ट डिरेक्टर है। आपको ये जानकर बहुत ही खुशी होगी कि इन्होंने महाभारत प्रोजेक को डैरेक्ट किया है। इस प्रोजेक के शुरुवार कमबोडिया में हुई थी और पिछले नव सालों से ये निरंतर जारी है। हिरोशी कोई के जी हर काम बहुत ही अलग तरीके से करते हैं। वे हर साल एशिया के किसी देश की यात्रा करते हैं और वहाँ लोकल आर्टिस्ट और मिजिशन्स के साथ महाभारत के कुछ हिस्सों को प्रोडूश करते हैं। इस प्रोजेक के माध्यम से उन्होंने इंडिया, कमबोडिया और इंडोनेसिया सही नव देशों में प्रोड़क्शन किये हैं और स्टेज परफॉर्मंस भी दी हैं। हिरोशी कोईकेजी उन कलाकारों को एक साथ लाते हैं जिनका क्लासिकल और ट्रेडिस्टन एशियन परफॉर्मिंग आर्ट में डाइवर्स बैक्ग्राउंड रहा है। इस वज़े से उनके काम में भिविद रंग देखने को मिलते हैं। इंडोनेशिया, थाइलेंड, मलेशिया और जापान के परफॉर्मर्स जावा नूत्य, बाली नूत्य, थाई नूत्य के जरिये इसे और आकर्शक बना देते हैं। खास बात ये हैं कि इसमा प्रत्यक परफॉर्मर अपनी ही मात्रू भाशा में बोलता है और कोरियोग्राफी बहुत ही खुबसूरती से इस विविदता को प्रदर्शित करती हैं। और मुजिक की डाइवर्सिटी इस प्रोडक्शन को और जिवन बना देती हैं। उनका उदेश इस बात को सामने लाना है कि हमारे समाज में डाइवर्सिटी और को एक्जिस्टन्स का क्या महत्व हैं और शांती का रूप वास्तों में कैसा होना चाहिए। इनके अलावा में जपान में जिन अन्य दो लोगों से मिला वे हैं आक्सुसी माट्सू जी और केंजी योशी जी ये दोनों ही टैम प्रोडक्शन कंपनी से जुड़े हैं। इस कंपनी का समन रामायन की उस जापानीस एनिमेशन फिल्म से हैं जो 1993 में रिलिज हुई थी। ये प्रोडेक जपान के बहुती मशूर फिल्म डारेक्टर यूगो साकुजी से जुड़ा हुआ था। करीब 40 साल पहले 1983 में उन्हें पहली बार रामायन के बारे में पता चला था। रामायन उनके रदे को छूग गई। जिसके बाद उन्होंने इस पर गहराई से रिसर्च शुरू कर दी। इतना ही नहीं। उन्होंने जापानी भाषा में रामायन के 10 वर्जन्स पर डाले। और वो इतने पर ही नहीं रुके। वे इसे एनिमेशन भी उतारना चाहते थे। इसमें इनियन एनिमेटर्स ने भी उनकी काफी मदद की। उन्हें फिल्म में दिखाये गए भारती रित्रिवाजों और परंपरों के बारे में गैड किया गया। उन्हें बताया गया कि भारत में लोग धोती कैसे पहनते हैं, साड़ी कैसे पहते हैं, बाल कैसे बनाते हैं, बच्चे परिवार के अंदर एक दुसरे का मान सम्मान कैसे करते हैं, आश्रिवाद की प्रमपरा क्या होती हैं, प्रात उठकर करके, अपने घर के जो सीनियर है, उनको प्रणाम करना, उनके आश्रिवाद लेना, इस सारी बाते, अब 30 सालों के बाद, यह एनिमेशन फिल्म, फिर से 4K में रीमास्टर की जा ही है, इस प्रोजेक्ट के जल्द ही पुरा होने के समभावना है, हमसे हजारों किलोमिटर दूर, जपान में बैठे लोग, जो ना हमारी भाशा जानते हैं, जो ना हमारी परमपराओं के बारे में उतना जानते हैं, उनका हमारी संस्कृती के लिए समरपन, यह स्रद्धा, ये आदर बहुती प्रसंसनी है कौन हिंदुस्तानी इस पर गर्व नहीं करेगा मेरे प्यारे देश स्वास्चियों स्वासे उपर उठकर समाज की सेवा का मंत्र सेल्फ और सुसाइटी का मंत्र हमारे संस्कारों का हिस्सा है हमारे देश में अनगिनत लोग इस मंत्र को अपना जीवन देए बनाए हुए है मुझे आनतर प्रदेश में मरकापुरम में रहने वाले एक साती राम भुपान डेडी जी के बारे में जानकारी मिली है आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि रामभुपान रेडी जी ने रेटायर्मेंट के बाद मिलने वाली अपनी सारी कमाई बेटियों की सिख्षा के लिए दान कर दी है उन्होंने करीब करीब सो बेटियों के लिए सुकन्या समरुद्धी योजना के तहर खाते खुलवाए और उसमें अपने 25 लाग से जानदा रुपिय जमा करवा दिये ऐसे ही सेवा का एक और उदाहन यूपी में आगरा के कचोरे गाउं का है काफी साल से इस गाउं में मीठे पानी की किल्लत थी इस बीच गाउं के एक किसान कुमर्सी को गाउं से 6-7 किलोमेटर दूर अपने खेट में मिठा पानी मिल गया ये उनके लिए बहुत खुशी की बात थी उन्होंने सोचा क्योंने इस पानी से बाकी सभी गाउं वाच्चों के भी सेवा की जा लेकिन खेट से गाउं तक पानी ले जाने के लिए 30-32 लाक रुपिय चाहिए थे कुछ समय बाद कुमर्सी के छोटे भाई शामसी सेना से रेटायर होकर गाउं आये तो उन्हें ये बात पता चली उन्होंने रेटायरमेंट पर मिली अपनी सारी धनरासी इस काम के लिए सौब दी और खेट से गाउं तक पाइपलाइन बिछा कर गाउं वालों के लिए मिठा पानी पहुँचाया अगर लगन हो अपने कर्तव्यों के प्रति गंबीरता हो तो एक व्यक्ति भी कैसे पूरे समाज का भविष्व बदल सकता है ये प्रयाख इसकी बिड़ी प्रेना है हम कर्तव विपत पर चलते हुए ही समाज को ससक्त कर सकते हैं देश को ससक्त कर सकते हैं आज हादि के इस अमरित महुत्सों में यही हमारा संकल्ग होना चाहिए और यही हमारी साधना भी होनी चाहिए और जिसका एक ही मार्ग है कर्तव्या कर्तव्या और कर्तव्या मेरे प्यारे देश वांचियों आज मन की बात में हमने समाज से जुड़े कई महत्वपुन विश्यों पर चर्चा की आप सब अलग-अलग विश्यों से जुड़े महत्वपुन सुजाव मुझे बेटते हैं और उनी के आधार पर हमारी चर्चा आगे बढ़ती है मन की बात के अगले संसकरान के लिए अपने सुजाव भेजना भी मत भूलिएगा इस समाए आज हाजी के अमरत महत्व से जुड़े जो कारकम चल रहे हैं जिन आयोजन में आप सामिल हो रहे हैं उनके बारे में भी मुझे जुरूर बताइए नमो एप और माय गौपर मुझे आपके सुजाव का इंतजार रहेगा अगली बार हम एक बार फिर मिलेंगे फिर से देश वास्वे से जुड़े ऐसे ही विश्यों पर बाते करेंगे आप अपना ख्याल रखे और अपने आसपास सभी जीव जन्तों का भी ख्याल रखे गर्मियों के इस मौसम में आप पसू पक्षों के लिए खाना पानी देने का अपना मानवी दायक वभी निभात रहें ये जरूर याद रखेगा तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद